हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल पर। आज का करंट टॉपिक है, फारसी बनेगी भारत की शास्त्रीय भाषा। आज का क्वेश्चन है, निम्न कथनों पर विचार कीजिए। किसी भाषा को शास्त्रीय भाषा के रूप में मान्यता देने के लिए संस्कृति मंत्रालय दिशा निर्देश जारी करता है। पॉइंट दो, फारसी भाषा को भारत की नौवीं शास्त्रीय भाषा बनाया गया है। इनमें से कौन सा कथन सत्य है? ऑप्शन ए, केवल एक। ऑप्शन बी, केवल दो। ऑप्शन सी, एक व दो दोनों। ऑप्शन डी, न तो एक और न ही दो। इसका आंसर आएगा ऑप्शन सी, एक व दो दोनों। विदेश मंत्री एस जयशंकर ने घोषणा की है कि भारत सरकार ने नई शिक्षा नीति के तहत फारसी को भारत की नौवीं शास्त्रीय भाषाओं में शामिल किया है। आधिकारिक तौर पर भारतीय संविधान की आठवीं अनुसूची के तहत अब तक छह शास्त्रीय भाषाओं की पहचान की गई है। भारत की राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 के अनुसार फारसी सहित पाली और प्राकृत को संरक्षित किया जाना चाहिए। शास्त्रीय भाषाओं के वर्गीकरण का आधार संस्कृति मंत्रालय द्वारा किसी भाषा को शास्त्रीय भाषा घोषित करने के लिए निर्देश जारी करता है। फरवरी 2014 में संस्कृति मंत्रालय द्वारा जारी किए गए निर्देश। पॉइंट एक, शास्त्रीय भाषा घोषित करने के लिए प्रारंभिक ग्रंथों का इतिहास 1500 से 2000 वर्ष से अधिक पुराना हो। पॉइंट दो, प्राचीन साहित्य ग्रंथों का एक हिस्सा हो जिसे बोलने वाले लोगों की पीढ़ियों द्वारा एक मूल्यवान विरासत माना जाता है। पॉइंट तीन, साहित्य परंपरा में मौलिकता हो। पॉइंट चार, शास्त्रीय भाषा और साहित्य आधुनिक भाषा और साहित्य से भिन्न है, इसलिए इसके बाद के रूपों के बीच असमानता भी हो सकती है। भारत की शास्त्रीय भाषाएं वर्तमान में छह भाषाओं को शास्त्रीय भाषा का दर्जा प्रदान किया गया है। 2004 में तमिल पहली भाषा थी जिसे शास्त्रीय भाषा का दर्जा दिया गया था, जबकि संस्कृत को 2005 में, कन्नड़ को 2008, तेलुगु को 2008, मलयालम को 2013 में शास्त्रीय भाषा के रूप में दर्जा दिया गया था। 2014 में ओडिया को शास्त्रीय भाषा के रूप में शामिल किया गया था। भारत की छह शास्त्रीय भाषाएं तमिल, संस्कृत, कन्नड़, तेलुगु, मलयालम, उड़िया।